नमस्कार स्वागत आपका सागर कोचिंग सेंटर हुवानपूर में मैं हूँ सरवन कुमार सागर आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे राश्टिया आई सव में धाच चात वुर्थी परिचा 2023 यानि NMS एक्जाम 2023 का रिजल्ट कैसे देखें और बिहार का बिहार में 22 जनवरी 2023 को NMS का एक्जाम हुआ था तो उसका रिजल्ट हम लोग कैसे देख सकते मोबाइल से चलिए आपको इस वीडियो में डिटेल में बताते हैं तो सबसे पहले आपको आना होगा इसे ओफिसल वेबसाइट पर जहां पर आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं और यह कि अपको चार अंगों का एक कोड़ सो होगा वही होता है कि अपको उसे इसमें फिल करना होता है और फिल करने के बाद सिधा इस पर सब्मीट कर देंगे और आपका रिजल्ट सो हो जाएगा तो चलिए आपको शुरू से बताते हैं कि कैसे आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं बिहार एनमेस एकजाम 2023 का रिजल्ट देखने के लिए सबसे पहले आपको जाना है गूगल में और यहां पर लिखना एसी आर्टी बिहार लिख करके सर्च करना जैसे सर्च करेंगे जो यह पहला वेबसाइट आएगा यह इसका ओफिसल वेबसाइट है तो आपको क्या करना इसके नीचे आपको देखना है तो यहाँ पर एनमेस रिजल्ट का एक ओप्शन आपको दिखाई देगा आपको सिंपली साइस पर एनमेस रिजल्ट वाले उप्शन पर क्लिक कर देना जैसे आप क्लिक करेंगे आप यहाँ पर ओफिसल वैपसाइट पर पहुँँच comment or captcha code ये वाला Code डाल करके सम्मिट करेंगे तो आपका result हो जायेगा तो आपने देखा कि कैसे आप अपना याण देख सकते हैं तो आपको वता दें कि बिहार में अभी नहीं आया है आपका result जो है सब्सक्राइल मार्च 2023 के अंतिम सब्सक्राइब एस पर लिड़े बना दीजिए तो चली हमने आपको विडियो बना दिया तो आप इस तरस erf में जिक कर पाएंगे लेकिन अभी रिजल्ट नहीं आया जैसे आएगा तो अफह प्रसे जेक कर पाएंगे जानकारी अच्छी लगए हो तो लाइक करें चैनल प्नय तो सब्सक्राइब करें दाने वा